हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बहुत बहुत मज़े से बढ़िया होंगे। बिल्कुल, तो इस क्वेश्चन का आंसर काफ़ी बच्चों को आता होगा, तो जल्दी से हम इसका सोल्यूशन डिस्कस करते हैं। तो which part of the plant is called as its food factory? तो food factory भाई अब हम किसे बोलते हैं? तो हमें पता है कि जो हमारे प्यारे प्यारे प्लांट्स होते हैं, मैम की ड्राइंग को जज नहीं करना, तो ये जो हमारे बड़े बड़े प्लांट्स होते हैं इनमें हमारे पास बड़े बड़े लीव्स होते हैं। जो ये लीव्स होते हैं ना हमारे, ये लीव्स होते हैं हमारे ग्रीन कलर के, ग्रीन कलर के। और हमारे को पता है ग्रीन कलर के क्यों होते हैं? क्योंकि इसमें क्लोरोफिल होता है यार। क्या होता है? क्लोरोफिल। जब इसमें क्लोरोफिल होता है तो सनलाइट जो यहाँ से हमारे सन होते हैं वहाँ से सनलाइट आती है, ये अपने पास लीव्स जो होते हैं जिनके पास क्या है, क्लोरोफिल है, क्योंकि वो ग्रीन कलर के हैं, वो सनलाइट को ट्रैप करते हैं और वो अपना क्या बना लेते हैं, वो खाना बना लेते हैं। कैसे बनाते हैं मैम? देखो हमारे पास कौन सी इक्वेशन थी, अगर अब हम जल्दी से आपको बताएं तो अब हमारे पास कौन सी इक्वेशन थी, कौन सी इक्वेशन थी, जल्दी जल्दी देखते हैं। जो हमारे पास इक्वेशन थी वो थी, देखो CO2 प्लस वाटर साथ में सनलाइट के प्रेजेंस में, और यहाँ पे हम क्या लिख देते हैं, क्लोरोफिल। क्या बनाया उसने? खाना, और साथ में ऑक्सीजन को रिलीज किया। कैसे बैलेंस करेंगे? Six times, six times and six times. अब ये बैलेंसिंग कैसे हुई ये आपने अच्छे से समझना है, क्योंकि यहाँ पे देखो कार्बन सिक्स है, यहाँ पे भी कार्बन सिक्स है, यहाँ पे ऑक्सीजन ट्वेल्व हो गए, यहाँ पे भी ऑक्सीजन ट्वेल्व हो गए, तो जो कि आपके अभी सिलेबस में एज सच नहीं है। तो अब हम इसको जल्दी से देखते हैं कि ये हमारी बैलेंस्ड इक्वेशन है, ये हमारा फूड है जो प्रिपेयर हो चुका है। कहाँ पे हो चुका है? ये हमारा लीव्स में हो चुका है। तो option C is absolutely correct.